सरकार का बड़ा बयान एनर्सी तयार करने पर कोई फैसला नहीं ग्रेयर राजमंत्री लोगसवा में सरकार ने लिखित में दिया जबाब निट्या नंदमाईर ने सदन को लिखित में दी जौन खरी सी ए और एनर्सी को लेकर देश भर में हो रहा है विरोध परदर्शन सवालों का सिलसला भी थमा नहीं है लेकिर उस बीच देशी संसत से आती ये खबर आपको बचा रहे हैं CA NRC को लेकर देशफर में विरोध के बीच एक खबर जो आप तक मौशनी ज़रूरी है NRC पर केज सरकार का बड़ा बयान आया है NRC तयार करने पर कोई फैसला कोई निर्णाई नहीं ग्रेराजमंत्री लोकसवा में सरकार ने लिखित में यह जवाब दिया है निट्यानन राई ने सदन को लिखित में दी जानकारी CA NRC को लेकर देशफर में विरोध परदरशन अमित दुबे जोड़ा है मारे साथ हमारे सेयोगी इसी पर उनसे ज़्यादा जानकारी लेते हैं अमित एक तरह बिरोध परदरशन का दौर अभी थमा नहीं है सवाल पूछाई जा रहा दूसी तरह देशी संसत से जो लिखित में जवाब दिया गया है किस तरीके से देखा जाए पिल्कुल देखिए सबसे पहने चूब कि सीधा परदान मंत्री कह चुके है कि अनार्सिक लेके कोई डिसीजन नहीं हुआ इसके बाद ग्रह मंत्री का बयान आया लेकिन विपक्ष उनकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था और यहीं बजाए कि आज पार्लियामेंट में ग्रहराज मंत्री के द्वारा लिखित बयान दिया गया जिसमें साथ तर रुप का गया कि अनार्सिक लेकि अब तक कोई डिसीजन नहीं और नहीं फिलाल जो है सरकार की से लागू करने की कोई मन्शा है और लेकिन जिस तरह से लगातार नर्सी और नर्सी को लेकर खास्तार प्रदर्शन देखने को मिलना है और अब तक कई महिनों से कई जगे प्रदर्शन हो रहा है दिल्ली की बात पर शाहिंग बाग में जिस तरह लगात और आप जाकर ये लिखित में आ रहा है ये दिया जारा सरकार की तरफ से कि कोई इस तरह का निर्ण नहीं लिया जा रहा है इसको किस तरीके से देखा जाए दबाव है या कुछ और है क्योंकि सवालों का सिलसला भी है विपक्ष लगातार हा भी हो रहा है जनता अपने शाहिनबाग का जिक्र किया जिए सबसे बड़ी चीज़ जो NPR आया है खास तरफ से NPR में इस बाद तीन कॉलम और बढ़ाए गए है तीन जानकारिया और मांगे गई है और उसे लेके भी कहीं न कहीं विपक्ष जो है वो लोगों को बता रहा है चीज़े जो है वो अलग तरह से पार्टिसिपेट हो रही जिनके जिने लेके कहा जा रहा है कि यह NRC का ही एक रूप है अब क्योंकि लिखित बयान आया उसके बाद बिपक्ष अपनी भून का कैसे निवाता है ये देखने बाली बात होगी लेकिन जिस तरह से लोग जो है वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं वो भी कही ना कहीं सरकार को पर एक प्रेशर कहा जा सकता है और यही वज़े थी कि पहले अमिश्चा जो शुरुआते इंटर्व्यू थे उनमें लगातार इस बात को कहते थे कि NRC पूरे देश में लागू होगा लेकिन उसके बाद फिर पुरे देश में लागू होगा ल इस तरह से ग्रेह मंत्री अमिश्चा के बयान को पूरी सरकार एक सुर में नजर आती है जी नजर बना रखिएगा बहुत बहुत शुक्री आमित आपका इस चानकारी के लिए